हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल है दोस्तों। आज एक बहुत इम्पॉर्टेंट और सीरियस इशू पे बात करूंगा मैं इस video में। वो मैं बात करूंगा जिस प्रकार से उड़ीसा के भुवनेश्वर में ये केस एक पुलिस के हाई हेडेडनेस का, पुलिस की दरिंदगी का जो केस हमारे सामने आया है, जहां एक serving army officer, serving captain Sikh regiment के और उनकी फियांसी जो खुद लॉयर है, एक रेस्टोरेंट चलाती है और एक रिटायर्ड ब्रिगेडियर की बेटी है। तो पूरी की पूरी फौजी फैमिली है, पढ़े लिखे फैमिली है। ये उड़ीसा की जो है कैपिटल सिटी है, उसके अंदर जो केस हुआ उसने पूरे देश को जो है काफ़ी हैरान किया है और उसका क्रिटिसिज्म जो है तमाम सोशल मीडिया पे हो रहा है, किस प्रकार से पुलिस ने इस पूरे केस को डील किया और किस प्रकार से एक महिला के ऊपर जो कि खुद लॉयर है उसके साथ पुलिस थाने में क्या हुआ, वो video जो है किसी को भी रुलाने के लिए काफ़ी है। इसकी बात करूंगा, साथ में यह भी बात करूंगा कि क्या मिलिट्री पीपल, ये तो ऑफिसर हैं, और इमेजिन जवान हमारे सिपाही, हमारे एनसीओ, जेसीओ जब छुट्टियों में जाते हैं या किसी काम के लिए जाते हैं तो पुलिस उनके साथ कैसे बर्ताव करती है और क्यों लोग अभी भी डरते हैं पुलिस स्टेशन जाने में। तीसरा मुद्दा उठाऊंगा, अगर ये हालत फौज की है, क्योंकि फौज एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसको पूरे देश पर गर्व है और पूरा देश इस बात का बहुत मान करता है, सम्मान करता है, and army has a special place in the hearts and minds of people of this country, एक रेस्पेक्ट है। एंड पुलिस को यह जरूरी है इस रेस्पेक्ट को रिकॉग्नाइज करना, क्योंकि जब कोई विपदा आती है, जब पुलिस नहीं हैंडल कर पाती कोई सिचुएशन को, तो आर्मी को बुलाया जाता है। और हम लोगों ने अपनी सर्विस में कितनी बार पुलिस की मदद करी है, पंजाब हो, कश्मीर हो, उत्तर प्रदेश हो, नॉर्थ ईस्ट हो, कर्नाटका हो, केरला हो, जब कहीं देश में मुसीबत आती है तो फौज को बुलाया जाता है। और फौज वैसे भी आप देखते हो कहीं एक्सीडेंट हो जाता है, कहीं कुछ हो जाता है, कहीं कोई ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है दूर दराज इलाकों में, तो फौज जो है बिना किसी ऑर्डर के, क्योंकि ये ह्यूमैनिटेरियन एंगल है, हमारी ट्रेनिंग का पार्ट है। तो इन सब चीज़ों पे मैं बात करूंगा, लेकिन सबसे पहले बात करूंगा मैं ये जो उड़ीसा में जो केस हुआ है। देखो, ये संडे की रात को हुआ। ये ऑफिसर हैं अपनी फियांसी के साथ, वो एक रेस्टोरेंट चलाती हैं, लॉयर हैं, और वो रात को निकलते हैं वापस घर जाने के लिए। तो रास्ते में एक रोड रेज का केस होता है जहां सात आठ युवक जो है इनके साथ बदतमीजी करते हैं, और वो video भी आपने शायद देखा होगा। इसके बाद ये सोचते हैं, जैसा कि एक, एक अच्छा सिटीजन सोचेगा देश का, कि चलो इसकी पुलिस को रिपोर्ट करते हैं, ये हमें हरास कर रहे हैं तो क्या रात को ये और लोगों को भी हरास करते हैं। तो ये जाते हैं पुलिस स्टेशन में, और ये कमाल की बात है, ये मॉडर्न पुलिस स्टेशन है, ये अभी कुछ महीने पहले इनॉग्रेट हुआ है। एक ऐसा सिटीजन फ्रेंडली पुलिस स्टेशन बनाया गया इसको। मैं हैरान हूं कि इस अच्छी मंशा के साथ बनाया गया पुलिस स्टेशन में ये जाते हैं सोच के कि यहां पर हमारी सुनवाई होगी। उसके बाद जो पूरी रात का घटना चक्र है वो किसी को भी जो है दुख दे सकता है। ऑफिसर को लॉकअप में डाल देते हैं और वो कंप्लेंट लिखते हैं तो उसकी सुनवाई नहीं होती।
और इस महिला के साथ, क्योंकि वो लॉयर है, उसको जिस प्रकार से कॉरिडोर में बाल पकड़ के खींचा जाता है महिला पुलिसकर्मियों द्वारा, वो अपने आप में एक बिल्कुल ह्यूमन राइट अब्यूज है एंड टोटली हाई हेडेडनेस दिखाता है पुलिस की। लेकिन जो सबसे ज्यादा शर्मनाक, जो सबसे ज्यादा भयभीत घटना इनके साथ होती है, वो होती है जब लॉकअप में इंचार्ज जो है उनके पास आता है और उनको उनके साथ जो बिहेवियर होता है, जो उन्होंने डिस्क्राइब किया है जब वो एम्स से छुटी है, वो जो है एक वीडियो में बताने लायक नहीं है। जिस प्रकार से वो उनको सेक्सुअली मोलेस्ट करते हैं और इस दौरान जो है उनका दांत टूट जाता है, उनका जबाड़ा डिसलोकेट हो जाता है, उनका हाथ डिसलोकेट हो जाता है, उनको बहुत गंभीर चोटें आती हैं और उसके लिए उनको एम्स में दाखिल होना पड़ता है और पुलिस इनको इनके अगेंस्ट एफआईआर कर देती है कि इन्होंने पुलिस ऑफिशियल्स को के ऊपर जो है अटैक किया। ये शुक्र है सोशल media का और जिस प्रकार से ये वायरल हुआ इवेंट कि जो है उसके बाद पुलिस बैकफुट में आई और लेटेस्ट उसमें जो है पुलिस ने जो है पांच लोगों को जो उसमें थे थाना इंचार्ज और उनको जो है सस्पेंड कर दिया है। और इसमें हमारे आर्मी में जीओसी मध्य भारत एरिया है लेफ्टिनेंट जनरल शेखावत, उन्होंने बहुत अहम भूमिका निभाई है और आर्मी की टॉप लीडरशिप ने इमीडिएटली इस इशू के ऊपर जो है उड़ीसा के साथ, सरकार के साथ डीजीपी लेवल पे बातचीत की है और हाई कोर्ट ने भी इसको जो है सुओ मोटो लेके जो है इस केस की सुनवाई शुरू कर दी है। अब ये तो एक इंसिडेंट है। अभी अगर ये एक महिला के साथ, पढ़ी लिखी महिला के साथ जो लॉयर है उसके साथ हो सकता है, तो आप सोचो थाने में हमारी जो गरीब या कम पढ़ी हुई औरतें हैं उनके साथ क्या होता होगा, ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसीलिए थाने में जाते नहीं है लोग, खासतौर पे रात को। दूसरी चीज ये है कि अगर पुलिस इस प्रकार से, और ये इकलौता केस नहीं है, इससे कुछ दिन पहले मऊ में दो यंग ऑफिसर्स के साथ जो केस हुआ वो भी बहुत खतरनाक है, जहां उनकी पिटाई हुई है, उनकी महिला फ्रेंड के साथ रेप हुआ है या अटेम्प्टेड रेप हुआ है और उनके साथ उनको जो 10 लाख की फिरौती मांगी गई है मिडनाइट में। इससे पहले जयपुर में इस प्रकार से केस हुआ है जहां आर्मी के जवानों को जो है पुलिस लॉकअप के अंदर तरस, जो है ह्यूमिलेट किया गया है या पीटा गया है। अब मैं बड़े मुद्दे पे आता हूं कि ठीक है ये इवेंट हुआ, इसके ऊपर कुछ दिन तक सोशल media में और उस पर चर्चा रहेगी, इनको सस्पेंड किया गया है, बाद में ये बहाल हो जाएंगे और पुलिस अपने कर्मचारियों को बचा लेगी। लेकिन बड़ा मुद्दा ये है कि इस देश में बार-बार ऐसा क्यों होता है। हम बहुत सालों से कहते रहे we need police reforms. ये जो थाना सिस्टम है, ये जो एसएचओ सिस्टम है, ये जो लठ इस्तेमाल करने का सिस्टम हमारे थानों में, ये कब खत्म होगा? ये एंटायर पुलिसिंग सिस्टम जो हमारे देश का है, ये अठारह की पहली क्रांति के बाद, आज़ादी की पहली लड़ाई के बाद ये सारे लॉज आए हैं। वही लॉ थोड़ा बहुत उनको कहीं नाम बदल दिया गया है, कहीं कुछ और कर दिया गया है, वही लॉज चल रहे हैं। जो पुलिसिंग सिस्टम है हमारा, एफआईआर दर्ज करने का सिस्टम, थाने में मुंशी से लेके एसएचओ का system, police superintendent of police का कल्चर, कमिश्नर ऑफ पुलिस का कल्चर, डीजीपी का कल्चर, ये पूरा का पूरा यों का यों अंग्रेजों की देन और वही चलता आ रहा है। अब दुनिया के कितने देशों में जाओ, अमेरिका में ये सिस्टम नहीं है, वहां जो लोकल शेरिफ है वो बॉस होता है पुलिस का। आप यूरोप के कंट्रीज के अंदर देखें, हमारे हमारे एरिया में भी आप जाकर देखें, हमारे आसपास के देशों में भी जाकर देखें, जहां ब्रिटिश हुकूमत नहीं थी वहां पर तकरीबन police acts as a servant of the people, वो LawAndOrder मेंटेन करते हैं। सर के बिना तो वो जो बिल्कुल रोड पे कोई पड़ा हुआ उससे भी बात नहीं करते हैं। और हमारे यहां पुलिस के पास जाना एक डर, एक खौफ की बात है। और तो ये पूरा का पूरा जो है लॉज जिस प्रकार से हैं, जिस प्रकार से हम ट्रीट करते हैं, जिस प्रकार से एविडेंस कलेक्ट करते हैं, जिस प्रकार से हमारा पुलिस सिस्टम और फिर जुडिशरी, खासतौर पे लोअर जुडिशरी का जो जो आपस में कोऑर्डिनेशन कहें या जो एक सिस्टम, क्रिमिनल प्रोसीजर सिस्टम बना हुआ है, ये पूरा का पूरा बहुत आर्काइक है। इसको चेंज करने की बहुत सख्त जरूरत है और इसको टॉप टॉप डाउन ना करें, इसको बॉटम अप करने की जरूरत है। सबसे पहले हमें हमारे जो पुलिस स्टेशन है, जो हमारे थाने हैं, इनको सही करना पड़ेगा, इनको ये सिखाना पड़ेगा, इनको सॉफ्ट स्किल सिखाने पड़ेंगे। इनकी इनकी अगर ड्रेस चेंज करने की जरूरत है तो वो भी करिए, और इनको जो है, इनको ये सिखाना पड़ेगा कि वो सेवा के लिए हैं लोगों की, वो LawAndOrder के लिए हैं। वो ये जो लोग हमारे पास आते हैं कंप्लेंट करके, वो टैक्स देते हैं, उससे आपकी तनख्वाह आती है, आपकी हाउसिंग होती है, आपको सारी उम्र के लिए पेंशन दी जाती है। सो ये एज अ सर्विस है, this is a service to the people of the country. इस इसको क्यों नहीं समझते हमारे यहां? और कहीं ना कहीं हमारा जो एंटायर आईपीएस का सिस्टम है, इसको भी देखने की जरूरत है, क्योंकि जो इन्वेस्टिगेशन है, जो कार्रवाई होती है, वो सारी की सारी जो है लोअर लेवल के पुलिस हवलदार से लेके एएसआई एसआई के लोग करते हैं। उनको क्या स्किल सिखाया हमने सर्विस में? क्या हमारे पास फॉरेंसिक्स है? हमारे पास बॉडी कैम क्यों नहीं है पुलिस वाले के पास जब यूनिफॉर्म में है कि जो वो एक्शन करता है वो रिकॉर्ड होता जाए जैसे बाकी देशों में? इसके लिए क्या हमें कोई बहुत ज्यादा खर्चा करना पड़ेगा? ये तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हर पुलिस स्टेशन में सीसीटीवी कैमरा होना चाहिए 24 घंटे। एसएचओ क्या कर रहा है, मुंशी क्या कर रहा है, कौन आया कंप्लेंट के लिए, किस टाइम आया, उसको कौन से लॉकअप में किसने कूटा है, वो सारा का सारा रिकॉर्ड होना चाहिए। क्यों नहीं होता है रिकॉर्ड? ये रिकॉर्ड नहीं होता है तो पुलिस जो है, जो अपने अ, अ, उन्होंने अपने हिसाब से वो केस बना देते हैं, केस को दायर कर देते हैं, आप फिर तारीख पे तारीख आप लगे रहो। कितने ही केसेस हैं, आप रोज अखबार उठा के देखो, हाई कोर्ट्स के अंदर, बाकी कोर्ट्स के अंदर कितने ही लोगों को सालों साल जेल में रखा जाता है, फिर कहते कोई केस ही नहीं था, केस ही झूठा था, बरी हो जाते हैं क्योंकि पुलिस हाई हाई हैंडेडनेस है। So entire I don't know, मतलब पूरे के पूरे सिस्टम को, हमारे लॉज को भी हमने चेंज किया है, लेकिन नाम हिंदी के नाम बड़े अच्छे हैं, लेकिन जो स्पिरिट है लॉ की, जो तरीका है लॉ का, वो वही का वही है। 99-95% जो है लॉज वही हैं जो पुराने लॉज चलते आ रहे हैं। सो समवेयर क्या एक, अ, विकसित भारत को, एक, अ, जो है एक भारत जो कि, अ, आगे बढ़ना चाहता है दुनिया में, क्या इस टाइप की पुलिसिंग सिस्टम, इस टाइप के एडमिनिस्ट्रेशन के साथ हम आगे बढ़ सकते हैं? ये हमने सोचना है। और साथ में विमेन एम्पावरमेंट, विमेन सेफ्टी का भी है। अगर रात को कोई महिला आपके पास थाने में शिकायत कर रही है और वो कह रही है ऐसा हुआ है, तो क्या हम उनको बैठा के पानी का ग्लास दे के क्या उनकी बात सुन नहीं सकते हैं? क्या पुलिस के जो कर्मी सामने रिसेप्शन पे बैठे हैं, टेबल पे बैठे हैं, क्या उनमें इतना गुस्सा है कि आप कोई एजिटेटेड आपके पास आया तो आप उसको जो है उसकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है? So I think overall we need major police reforms. We need to, इस केस के अंदर, अ, अ, jail without bail, that is the only answer. और सिर्फ ये पुलिसकर्मी नहीं जो रात को जिन्होंने हैवानियत दिखाई है, इनके ऑफिसर्स कौन है? क्योंकि हमने ये सीखा है अगर यूनिट में कुछ होता है तो सीओ इज रिस्पॉन्सिबल, चाहे वो छुट्टी पर भी हो। फौज में कुछ होता है हमेशा हम लीडरशिप को रिस्पॉन्सिबल करते हैं, कोई बड़ी, बड़ा एक्शन होता है। और इस चक्कर में बहुत से लोग, अ, जो है, अ, अ, उनको सारी उम्र इसका खामियाजा भुगतना पड़ता है। तो जो भी, अ, कमिश्नर ऑफ पुलिस है उसके ऊपर भी इसकी जो है आंच आनी चाहिए, because ये आपकी देखरेख में हुआ। इसका मतलब आपने जो है अपने, आपकी जो सुपरविजन है आपके थाना सिस्टम पे कहीं ना कहीं कमजोर है, आपका फीडबैक मैकेनिज्म कमजोर है, तो ये करना पड़ेगा। और, अ, इस-, ऐसी एसओपीज बनानी पड़ेंगी। ये केस भुवनेश्वर का है, बट ऐसे केस देश के हर कोने में होते रहते हैं, होते रहेंगे। तो इसको कैसे रोका जाए? क्या हम कोई और किस प्रकार से जब कोई मिलिट्री का, चाहे वो सिपाही हो या कोई ऑफिसर हो, उसके साथ कैसे पुलिस ने ट्रीट करना है, क्या हम इसकी कोई एसओपी बना सकते हैं या कोई हम एक कोई प्रोसीजर ऐसा कर सकते हैं? सो फ्रेंड्स, मैं ये चाहता हूं कि इस video को आप देखें और कमेंट करें कि आपके साथ अगर पुलिस के थाने में गए, आपके माँ-बाप कहीं गए, आपके साथ कैसा बर्ताव हुआ और हमें किस प्रकार के पुलिस रिफॉर्म्स चाहिए। Because finally reforms आएंगे तो जो है हमारे को लगेगा पुलिस भी, अ, आपकी सेवा में रहेगी और लोगों को भी लगेगा कि ये हमारी पुलिस है और हमने इनके साथ कोऑपरेट करना है। Thank you, जय हिंद।